हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ नाजीन असलाम अलेकुम मैं मौजूद हूँ पाकिसान तहरीक इनसाफ के सर्वारा जनाब अमरान खान साथ के साथ इसलामबाद में और नाजीन अबसे थोड़ी देर पहले तहरीक इनसाफ की सेंट्रल एग्जेक्टिव कमेटी सीएसी का इजलास खातम हुआ जिसमें बजाहरन पार्टी की सेकंडरी लिडिशिप को ये बताया गया है कि अगर पार्टी इसी तरह से सियास्त करती रही जैसा कि अठाईस जुलाए के बात से कर रही है इसी तरह से काम करती रही तो फिर दो हजार अठाबात जीतना मुम्किन नहीं रहेगा लेकिन क्या लोधरा में पार्टी को जो नुकसान हुआ है आज उस नुकसान के खलाफ एक हिक्मत एमली तैकर ली गई है कितना बड़ा नुकसान था कितना बड़ा जटका था लोधरा और आज सीएसी में क्या ऐसी हिक्मत एमली आपने बनाई है जिस से इस चीज़ से अब निकल सकेंगे लेकिन सबसे पहले तो मुहीद ये प्रॉस्पेक्टिव में आना चाहिए कि पंजाब का बाई एलेक्शन सेटिंग गवर्मन्ट के खलाफ फैडल गवर्मन्ट के खलाफ लोकल गवर्मन्ट के खलाफ और इसके अंदर हमारी क्या कुताईयां थी हमारी किदर पॉजिटिव था किदर नेगिटिव था और ये हमेशां एक काम्याब और्गनाइजेशन, एक काम्याब पार्टी, एक काम्याब क्रिक्ट टीम, एक स्पोर्ट्स टीम हमेशां वो एक सेट बैक के बाद जाहिजा लेती है कि हमारी हम ताकि आगे जो आने वाले दिन है उन में हम बेतर काूँ उस पे किस नतीजे पे आप पहुंचे भी को जहांगी खान तरीन साब ने भी इसी तरह से इलेक्शन लड़ा था पंजाब को हकुमत के खिलाफ और 35-40,000 वोट से वो जीत गये थे और ये बात बड़ी धुराई गयी है तो फिर क्या ऐसी गलतियां आपने की हैं इन टरम्स अफ स्ट्राटिजी लोगरा में? अपने जेन में उसकी अनलेसिस ना कर लूँ और ये किसी भी दुन्या में कोई आदमी भी, कोई इनसान उपर गया है तो उसमें ये केपबल होनी चाहिए, केपबलिटी सेल्फ अनलेसिस की यानि वो अपना बेतरीन क्रिटिक होना चाहिए तो मैं कभी हवार नहीं पढ़ता था अगले दिन क्योंकि मुझे अब मैं समझता था कि मैं एक फुल टाइम प्रोफेशनल क्रिकटर, इंटरेशनल क्रिकटर मुझे एक आम जो लिख रहा है सहाफी, उससे बितर अपनी तनकीद करनी चाहिए मुझे खान साब क्रिकट में ठीक है बॉल टेंपरिंग है, उसमें करॉप्शन है, लेकिं पॉलिटिक्स इस फॉर्म और कॉम्पलेक्स तिंग तेंकर थे, मुझे ना ना ना, जिन्दगी के अंदर ये याद रखना हार और जीत के डैनेमिक्स एक ही है, जो मर्जी आप करे हारने का एक डैनमिक होता है, जीतने का, इस हार से क्या सीखा आप लोगों ने, लोधर रहा था, हम जब हमारे जो अनलिसिस होता था था ना, अब कियो लोगों ने, जब आप हारते हैं ना, तो उसकी एक चीज़ याद रखें, मश्वरों की बारेश हो जाती है, यह मुफ् हारते थे, तो अमूमन यह होता था, जब आप हारते थे, तो प्लेयर्ज ने रात पार्टी की, सोईनी पूरी तरह, जब आप जीते थे, मैं बार की बात करा हैं, प्लेयर आप्लेंड न्यूजिलेंड की जाम्या मस्धित में जाके नमाज पढ़ी उन्होंने, और अला से द पार्टी के उन्होंने टाइम ने दिया, खुद आज उन्होंने का है, कि मैं अपने हलके में जो टाइम देना चाहीए था, नहीं दिया. उस एलेक्शन के बाद, दो हज़ार पंदरा के एलेक्शन के बाद, जहांगीर खान तरी ने वो वक्त वहां नहीं गुजारा, जो ग लेकिन क्योंकि अमूमन तो एलेक्शन ते तीन चार पांच वहने आप पहले जाते हैं हलके में, वो डिस्कॉलिफ वो गए तो वो जो एपसंस था, एक उसका नुकसान हुआ, दूसरा गमर्ण ने जो पैसा खर्च किया, वो तो हम खुद जब गए वहां तो वहां सड़के बनी हुई हैं, इन्होंने किया कि पैसा बचाया, और ये हलकों में आप नून लीग वाले एक से डेडर अरप रुपया लगा रहे हैं, इन्होंने पैसा खर्च किया, और बेतहाशा पैसा खर्च किया, और तीसी चीज़ थी, जो स्पोर्ट्स में, पहला आपको सबक होता ह कभी अपने दुश्मन को अंडरेस्टिमेट ना करो, नेवर अंडरेस्टिमेट जो एनिमी, वो ओवर कॉन्फिडंस आ गये इनों में, कि हम इतरा जीत रहे हैं, और उन्होंने जो नीचे काम किया, उन्होंने लोकल गर्वर्वंट में पैसे लगाए, उनके लोकल गर्वर सारी लोदरा में, उनका जो एमपी था, जो उनका बाप था, वो घर गर गया हो, तो उनकी मेनद ज्यादा थी, एमपी के वाले सब थे, अकबाल शाह साथ, लेकिन खान साथ, आपने का जहांगीर खान तरीन साथ ने जहार है, यह नहीं सोचा था कि मैं डिस्कॉलिफाई हो ना मुम्किन है, देखें, मैं पार्टी का हैड हूँ, मेरी जिम्मेदारी सारा पाकिस्तान है, और पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है अज पाकिस्तान की, माशाला, वज़ा उसकी यह है कि यह चारो सूबों में हैं, यह जो है नूनली, यह तो सिरफ एक सेंडर पंजाब की पार्टी है, असल इनका दो जोर उदर है, इसे कोई तहरीक इनसाफ सारे पाकिस्तान में हैं, और फिर केपी में गर्बंट है, उदर भी जोर देना पड़ता है, तो लहाजा मेरा एक हलके में मैं टाइम नहीं गुजार सकते हैं, आपकी पार्टी भी वहा मेनत नहीं कर देखें, एक और चीज़ आज हमने डिसकस की है, हम एक मेंबरशिप कैमपेन अपनी लाँच कर रहे हैं, ठीक है, मेंबरशिप कैमपेन से हम नीचे तक अब जा रहे हैं, नीचे यूनिन काउंसल, वार्ड लेवल पे, उसकी वज़ा ये है, कि ये बेतरीन तरीका है, एक प मोबाल फोन जो है, ये दुनिया बदल दिया है, लहाजा ये जो हम डेटा कठा करेंगे, ये सारा मोबाल फोन पर आ जाएगा, तो हर कैंडिड़ को पता होगा है, मेरे मेंबर्स किते हैं, तो हमें एक प्राप्लम आता है, जो हमारे नए लोग होते हैं, उनके पास पोलिंग एजन्स नहीं होते हैं, याद रखना आदी एलेक्शन आखरी दन होती है, पोलिंग डेपे, आपके पोलिंग एजन्स चाहिए हैं, यही चीज़ मुझे साउथ पंजाब के एक पोलिटिकल एक्सपर्ट में कही है, जो सियासदान नहीं है, लेकिन एक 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 साउथ पंजाब से हैं, वो कहते हैं कि आप लोग बहुत बरी तरह से एलेक्शन हार जाएंगे, अगर आपने ये अपनी रवश ना बदली, यूनियन लेवल पे और तहसील लेवल पे आपके दफातर ही नहीं है, सादन पंजाब में, वो कहते हैं कि सिर्फ डिस्ट्रिक ल हरी, अलेक्टबल है, ये अलेक्टबल नहीं, इननने हलका बनाय हुए, इनके बाप दादा पौलेंदा का हलका नहीं था लोद्रा, इननों ने लिए मियावाली के लोगों ने रहायत इसलिए की, कि वो उनने पता था कि मैं मियावाली से खड़ा हूँ, मैं तो एकी सीट ती ना मियावाली की, लेकिन उनको ये पता था कि मैं मुझे मेरी मुझबूरी है, मैं उनको कहता था, मेरी मुझबूरी है, कि मेरी सारे पाकिस्ता के ڈینامیکس मختلف है. आप देखें कि काफ लीग सारे सारे एलेक्शन बाइ-लेक्शन जीद गई पंजाब में जब काफ लीग पावर में और नून लीग जाके जनलर जीद गई. पीपल्स पारटी तकरीबन नाइटी परसंट बाइ-लेक्शन जीद गई जब पीपल्स पारटी नहीं तो अब हिक्मत अबली है क्या आपकी और इस एलेक्शन में क्या हो रहा है क्या इसको एक टेस्ट ग्राउंड बनाएंगे आप लोग देखने के लिए इसमें एक और चीज़ है देखें मैं यह समझता हूं कि यह नूनली कि इतनी इंट्रेंच्ट है इन्होंने धानली क इतने तरीके नकाल लिए हैं कि लोगों को पता ही नहीं चलता यह क्या करते हैं अब देखें एक तलागांग के लेक्शन हुआ जेनरल इलेक्शन में यह च्छे आलीस हजार वोट लेते हैं प्रोविंशल एसेंबले की सीट तलागांग में बाई एलेक्शन में च्छेतर वोट एक्स्टर लेज़े प्रोविंशल एसेंबले की सीट में अब इन्हों ने परफेक्ट जो दोजार तेरा के लेक्शन में हमने जब जो जुडिशल कमिशन बनी तो हमने देखा इन्हों ने एक तरीका नहीं दान लिका यह इतने इन्ट्रेंच ने तरीके नकाल एक तो हमारी त्यारी है त्यारी से लड़ेंगे एक सरफ में तो आज ही शुरू की होगी ने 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 यह हमें काफी चीज़ें तो पता चल गी ना हम पॉलिंग एजन्स की ट्रेनिंग कर वा रहे हैं एक एक्सपरिमेंट मैं करने लगा हूँ यह सरगोदा की एलेक्शन म हम इसमें जो मकाबला कर रहे हैं लेकिन मैंने देखना हैं कि इनको पबलिक आती ने है और वोट ऐसे पड़ डल जाता है इसमें कोई शक ही नहीं अप देखेंगे ना व मैं आपको उसके बाद बताओंगा क्या होगा इसके बाद पांच मार्च के बाद लेकिन लहौर में आप देखें, दोजार तेरा में क्या हुआ, जिन लोगों को कभी भी साथ हजार से ज्यादा वोट नी पड़ी थी, उनको एक लाग दस हजार, एक लाग बीस हजार, लाहर में इनको, नवाज श्रीफ को कोई नवे हजार पढ़ रही है, बाकियों को नवाज श्रीफ से ज्या मौकन विलो नवाज श्रीफ साथ, शहवाज श्रीफ साथ, मरीम नवाज और हम्जा सभी लोग लोधरा में मौजूद थे, अवाम का शुक्रिया अदा करने के लिए, वहाँ नवाज श्रीफ साथ ने बड़े दल्चस्प किसम के नहरे मारे और फिर उनने सराइकी में भी क communication, नवाज श्रीफ की ने बेटे से तनखाली इसे निकाल दिया, एक सो रुपे की corruption भी मैंने नहीं की, कभी आपने दुनिया में ऐसा सना है, फिर उनने का कि आने वाले इंदखाबात में आपने बड़े बड़े फैसले करने हैं, यनि वो कह रहे हैं कि मैं जुडिशिरी को अठाइस जुलाई के जटके के बाद, उनों ने और मरियम बीबी ने बड़ी ज़ानत से नए नारे निकाले हैं, और अवाम पढ़े लिखें नहीं हैं, आप मिल्ल क्लास से बात कर रहे हैं, डॉक्टर, एंजिनियर, सिवल सर्वन्ट, आर्मी आफिसर, एकांटन्ट, यनो इस तरह से एंबिये वालन जो बनना, वो लोग आपको समझ रहे हैं, कौमन आदमी को यही नारे समझ आते हैं, मैंनो कट देता है, मैंको कट देता, मुईद, जो इनसान समझते हैं कि लोग बेफकूफ हैं, उससे बड़ा बेफकूफ कोई नहीं है, यह जो अक्सिरियत को स इस ने फाइदा उठाया, क्योंके हालांकि इतनी ज़्यादा चीज़ें थी, अभी किसी, उन्होंने एक काम है, बेस बना दिया, अब एक काम है, अपने बेस को तो टरनर रूं कर दिया ना, अपना वोटर बेस जोगारा है, उसको उसने फाइदा उठाके, उस चीज़ को, हलांकि वो इसके में इतनी तीस हजार कुर्ड रुपए की इन्होंने जवाब देना है, तीन सो अरब रुपया मुल्क से बाहर लेके गया है, उसका जवाब देना है, बच्चे अरबो पती बने हुएं, छेसो कुर्ड रुपए के घर में रहता है, जवाब देना था, और इसकी जमेदारी थी, क्योंकि कानून ये कहता है, कि जब एक पबलिक अकाउंट, पबलिक आफिस होल्डर, जब उसकी कोई प्रॉपटी डिसकवर होती है, जो पैनमा में इनकी हुई, तो जमेदारी इसकी थी बताओ के पैसा किदर से आया, इसने स्वाए कत्री खत के, जो साज़श की, ये तब से अठाइस जुलाई से पाकिस्तान की अदलिया के पीछे पड़ा हुआ है, पाकिस्तानी फौज के पीछे पड़ा हुआ है, और लोगों को ये कह रहा है कि जी मैं मुझलूम हूँ, ये इन्होंने मेरे खिलाफ एक इंटरनेशनल साज़श हो गई, लोगों को ये नहीं बता रहा है कि तीन सो और अरफ रुपाए का जब हसाब तो दे दो, ये कि कौमन आदमी नेरिटिव खरीद रहे है ना उसका जिटी रोड की आज़ लेकिन ये टेमपरी है, ये आप याद रखें कि देखें, इसके अंदर ये जब लोगों के पास गया और ये चीज़ कह रहा है, इसको बेनेफिट किया हुआ, एक जुडिशरी ने जिस तरह इसको जो एविडन्स सामने आई, जो जियाएटी में एविडन्स सामने आई, उन्हों ने एक बड़ा कमजोर फैसला दे दिया, एकामे का, दूसरा, उस वकद आपने पॉइंट आप ने किया, मैं वहाइद बंदा था मेडिया में जिसने का कि बड़ा कमजोर डिसिजन, अजीब खुरीब साइड इस ने हम कैसे, वो पछले अदलियो को टैक करा था तो हम कैसे करते, पहले ही अदलिया अंडर अटाक है तो हमारा काम था, उनको और तूना ना अटाक करते, इ Secondly, अदलिया ने एक्शन ही नहीं लिया, जब आप एक मुल्की अदलिया को पबलिक के सामने, उसके पबलिक को अक्सार हैं अदलिया के सामने, अदलिया को, आमीन आप जजेज पांच मेंबर बेंच जोनों ने इसको पूरा मौका दिया, अपनी सिफाई पेश करने का, उसके खलाफ कौम को बढ़का रहा है, गलत बातें कर रहा है, जूट बोल रहा है, अब अदलिया ने, एक कंटेंट पे कोई कोशिश ने, इसके ओपर कहीं भी दुनिया में, मैं मौहिद बात खتم कर दूँ, कहीं भी दुनिया में अदलिया ने कंटेंट में बला के जेल में डालन रहा, वो बचारे जो गरीब लोग जेलो में भरे हुए हैं, उनका क्या कुसूर है? उनकी क्या चोरी छोटी है इसलिए? या अगर डाका मारो तो बढ़ा मारो ताकि आपको कोई पकड़े ना? वे इसी नुकते से नाजरीन हमारे साथ रही है, इसी नुकते से गुफटगो को आगे बढ़ाते हैं. आफ्टर अब्रेक, आफ्टर अब्रेक नासीन वेल्कम बैक खान साथ कह रहे थे वक्षफ से पहले कि अदलिया को सख्त नोटिस लेना चाहिए था नवाज शरीफ साथ के रिवये का और इल्जामात का और हमलों का यहीं से बात को आगे बढ़ाते हैं खान साथ वहाँ लिला चाहिए था यहाँ देखें अजीब जीब से कई डिसिजन आते हैं आइम सॉरी तो से डिसिजन को चुक्के हम अपके डिसाइस कर सकते हैं टेक्निकली आज इसाथडार साथ के हवाले से लहौर हाई कोट ने जो फैसला किया है कि इसाथडार साथ जो के प्रोक्लेंड उफेंडर हैं जिनके डॉकुमेंट्स घलत साबत हो चुके हैं जिन्होंने जाली और कुशिनबल मेडिकल सर्टिफिकेट्स भी दिये हैं करॉप्शन की डायमेंट के अलावा मैं बात कर रहा हूँ और प्रोक्लेंड उफेंडर हैं जिन्होंने अपनी प्रोक्लेंड उफेंडर के स्टेटस के खिलाव नैप को चैलेंज किया इसलामबाद हाई कोट में जिस्टिस अथर मिनला के और उनकी पिटेशन एक महीना उनको टाइम मिला और उसके बाद उनके पिटेशन पर खास्त हो गई, वो प्रोटेंब रफेंडर हो गए, उनको आज लहोर हाई कोर्ट ने इलेक्शन सेनिट में हिस्सा लेने का, मैं कहता हूँ अजीब गरीब डिसुशन है, ब्लैक डिसुशन, वो उन्होंने जो है, वो कर दिया है, तो आप कह रहे हैं कि अदलिया ने इसको अजासे दे दी, आप सिर्फ मुझे ये बताएं, कि एक कौम की इखलाकिया, मौरल वैल्यूस का किदर रह गए हूँ, सारी कौम के सामने एक आदमी यहां से भागता है, जस्टिस से, और जूट बोलता है कि मैं बिमार हूँ और बिमार नह देने की कोशिश करता है जो इसको मिलानी चाहिए था, प्राइम मिनस्टर मुलक का उसको अपने जहाज में बाहर बेजता है, अदालत से भागा इसलिए हुए है कि ये बता नहीं सकता कि नवे गुना इसके पैसे बाहर कैसे बढ़े, इसके बेटे, अर्बो पती कैसे बन बजाए जवाब देने के, वो बाहर चला जाता है और उसको अगर इजाज़त मिल जाती है, मुझे बताएं किदर रहेगी मुरालिटी पाकिस्तान की, मैं अपनी, मेरे ज़रा, मुझे इन्हों ने, मुझे भी अदालत में लेके गया और अच्छा किया, मैंने खुद का मेर मुरालिटी के तो मस्ता है, यह तो पावर डैनामिक्स है, आपके वकील ले करना था ना कुछ लिए एक मिल सुन तो लिया ना, मैं पहले कंप्लीट कर दूँ, देखे मेरा भी हुआ, मेरा एक फ्लैट था जो 34 साल पहले 60 लाग का लिया, मैंने 40 साल पुराने कांट्रेक्ट दिखाया, 24 साल का मैं बच्चा था, मैं किदर से कांट्रेक्ट ले के आता, मुझे मिले, मैंने फ्लैट के मौगेज बनाए, मैंने फ्लैट की मनी ट्रेल बताई, मैंने बताया वो कितने का बिका, उसकी मैंने सेल्स दिर दिखाई, मैंने फिर वो जो जमाइमा की कैसे, कैसे उसके अकाउंट में गया, वो रसीतें दखाईी, वो पाकिस्तान में कैसा आया, और यहां जो खरीदा है, इसकी सारी रसीतें दखाईी, साथ डॉकिमंट्स दखाईी मैंने, इससे पूछना था कि एक तो इसकी कनफेशनल स्टेटमेंट है, जो इसने नाम दिये हुए हैं, का ना वो अनफॉचनी हुदाईवा पेपर मिल केस खुला, उसके अंदर हम सुप्रीम कोट में जा रहे हैं, उसके बाद इसको दे दिया है, अजाज़त लड़ने की रहे हैं, इसकी सूरत इसकाईडर में एक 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 लीगल स्ट्राटेजी होनी चाहिए, पेनामा में ठीक है क उनकी तो हजारों में चोरी हैं, लाखों में हैं, या अरबो रुपै की चोरी हैं, और वो राम से दिन्दनाते पर हैं, एक चीज़ मैं और कहना चाहता हूँ, देगे नवाज श्रीफ हर जगा कहता है, और उसनकी बेटी, कि जी अवाम के अदालत में फैसला होगा, आप न इतना, या इसको जेल डालना चाहिए, सिर्फ ये कहने के लिए, कि कितने बेट, यानि कितनी हकारत से देखते हैं लोगों को, कि ये बेट कुछ बेड़ बकरी है, कभी अवाम भी फैसला करती है, कभी सुना है, कभी सुना है, अवाम का काम है वोट देना, अदालत का काम है इनसाफ देना अब बो एक प्राइम मिनस्टर नेटर ने नेहा हूँ यहा हूँ लेक्व वोट ही इमपोर्टन्ट है रूल ओफ लॉव अधालत नेटर हो यह चाहूँ वो असलमें यह कह रहा है कि अगर आपके खर्चेश ज्यादा है आपकी आमदरी से तो मैं क्यों जवाब दू? वो तो अपने आपको अबाफ लौ समझता है. वो यही नहीं समझता है कि डिमॉक्रिसी में प्राइम मिनस्टर और बादशाथ में फर्क ही होता है. प्राइम मिनस्टर जवाब दे होता है. वो जवाब नहीं देना चाहता. और वो कहता है मैं अवाम ने क्योंके मुझे वोट दिया है. मैं जितने मर्जी लूट हूँ. देखे, आज दो-दो हुए हैं अभी. एक इसराहिल का प्राइम मिनस्टर. मैंने आज इसकी ट्वीट भी की कि कि इसराहिल प्राइम मिनस्टर को पुलीस ने कहा है. चौर्चीट कर दिया. पुलीस ने कहा कि इसके ओपर करॉप्शन की केसिज है. और रहें कि इस फिट फूर चौर्चीट है. जूमा जो प्रेजिडन्ट साउट अफरीका उसको उसकी पार्टी ने रिजाइन करवाया करॉप्शन के ओपर. वहां इदारे हैं. सोचें वो कोई साउट अफरीका हमारे से अड़वांस तो नहीं है. मुझे ये बताएं कि यहाँ ना पार्लिमेंट में कुछ किया. ये आप इसको इखलाखियात से देख रहे हैं. पावर डैनमेक्स है ना. पीमलन की पार्टी के धांचे और स्ट्रक्टर पे नवाज शरीज साब को आपके मकाबले में आपको पीटी आए पे उसका गालबन कंट्रोल नहीं है. उनको अपनी पार्टी के धांचे पे जो कोई भी है मुकमल कंट्रोल हासल है. मेरा सवाल आप से है कि ये पावर डैनमेक्स हैं. पंजाब का पैसा, पंजाब की हुकूमत, सेंट्रल गर्वर्मेंट का कंट्रोल, नवाज शरीज साब आपोजिशन लीडर भी है और हुकूम भी खाते हैं, सारे वजीर भी खलाते हैं, ज्यादा तर इनके लोग पैसे खा रहे हैं. इनके मुझे कोई बता दे को कोई नजरियाती आदमी हो जो इनके साथ, क्या हाकान अबासी को नहीं पता कि नवासी जूट बोल रहा है? क्या उसे नहीं पता कि इसके अरबर को पता चोरी का पैसा लेकिन नहीं मुईद ये खुद मुलविस हैं ये सारे करप्चन में मुलविस हैं आपके और्गरमेंट ठीक होंगे कि लेकिन क्या ये सही नहीं है कि मौतरमा मरियम नवाज ने जिस तरह से सोशल मीडिया स्टेटर उनकी वो अब कन्वेंशन कर रही है उन्होंने एक और्गरमेंट टर्नराउंड कर दी है मतलब आपके बेस को एफेक्ट नहीं किया लेकिन अपनी पार्टी को उन्होंने एनरजाइस कर दी है कि हम मुझलूम हैं हम विक्तिम हैं हमारे इंसानी हकुक की ख़ला वर्जी हो रही है उनके लोग इतने पढ़े दी ने की मार्च से शुरू here जाएगी आप देखें तो सजी हम तो झो हो झी निकले हम तो सब्कों पर नही निकले हम जब निकलेंगे और पढ़न के पास हाकाइक लेके जायेंगे और चार पांच बीने लेके जाएंगे आप देखेंगे इनके लोग आखिएसला करेंगे नए स्लोगन्ज होंगे आपके पस से लोगन्ज नहीं हां काइक लेके जाएंगे आपके ऐसे नारे चाहिए होतें को नवाज गो नारा था अारे निकलते है manifesto से और नारे निकलते हैं आपके program से मैं आपको यह कह रहा हूँ कि हम जो चीजें सामने लेके आएंगे यह वो कहते है ना form is temporary classes permanent थोड़ी देर के लिए कोई भी चौके चिके मार देता है लेकिन आखर में class पर बेल करती है मैं यह जो नवाशी की सारी campaign है इसको बड़ा मुश्कल होगा sustain करना क्योंकि इनके पास इनके सामने अभी अदालतों में केस दा रहे हैं देखें नवाशी साहब जो है ना वो लोगों को यह बता रहे हैं PML लोगों को यह कह रहे हैं कि देखें हमने हमने इससे कहते हैं हमने मेटरो बनाई हमने मोटर वे बनाई हमने औरंज ट्रेन बनाई हमने स्पीडो बस बनाई हमने दूसरा वाल बनाया ये जंगला का मजाक उडाते थे अब कि खुद वहां पर एक मेट्रो बना रहे हैं वो इस किसम की चीज़े दिखाते हैं वो कहते हैं हमें गैरा हजार मेगावाट बनाया हमने कराची ठीक कर दिया हमने बलोचस्तान ठीक कर दिया हमारी बड़ी खिद्मात हैं आज उन्हें लोधरा में कहा कि अगर हमारी हुकमत आएगी तो लोधरा में हर आदमी को हम एक घर देंगे जिसके बस घर नहीं है हर شخص کے پاس ایک بکان ہوگا योँ उनके नहरे हैं आपके पास अब क्या नहरे है नहरे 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 जूटे वादे हैं यह हर बारी करते हैं हर जगा जाते हैं वादे कर दए आप इनकी पुरानी उठा के दें वो तो खेर लादा चीज है देखें आँखर में लोगों ने फैसला ये करना है जेनरल एलेक्शन में बाई एलेक्शन को कभी कंपेर ना करें जेनरल एलेक्शन जनरल एलेक्शन में जो इस वकद जो पैसा खर्च कर रहे हैं ये बाई एलेक्शन में जिस तरह के कंसिट्यूसी में पैसा दे रहे हैं जो जनरल एलेक्शन में ये चीज़े नहीं चलती जनरल एक्षन में आप यूसफ रजागिलाई ने कितना पैसा मुलतान में खरच किया हार गई यहां राजा परवेज bons अश्रफ ने गुजर खान में कितना प्राइम मिनस्टर ते पैसा खरच किया हार गई जनरल एलेक्शन की डाइमिक्स बिलकुल मुफ्तलिफ होती है उसकी एक वेव चलता है, एक हवा चलती है एक लोगों के, वो कहते हैं एन आइडिया उस टाइम कम्स एक सोच आ जाती है लोगों में, लोग आ एंड में फैसला करते है मेरी जिन्दी और मेरे बच्चों की कौन बदलेगा वो बड़ा एक जनरल एक्शन का मुफ्तलिफ फैसला होता है बाइल एक्शन में, गभर्मन तो नहीं बदल ली, गभर्मन तो वही है इसलिए उसके डाइमिक्स बदलेगा आपने लोगों को ये भी तो पताना ना, पीटी आएने और आपने एकी ये जो करॉप्शन है, इसका गली के साथ, नाले के साथ, सड़क के साथ, हेल्थ के साथ, बुरे हसाताल, डिस्पेंसरी से तालुक है आप मसलसल उनको मुश्कल मुश्कल चीज़े बता रहे हैं, परिनामा, एवन फिल्ड अपार्टमेंट, मनी लॉंडरिंग आप रान होगे, मुईद लोगों को लोगों ने कनेक्ट कर लिया है असान चीज़ मैं लोगों को समझाता हूँ, कि आपके घर में अगर चोरी होती है, तो आप गरीब तो होंगे ना आपको एंड में करजे लेने पड़ेंगे, क्योंकि आपकी जब आमदिनी कम हो जाएगी, कोई चोरी करके ले जाएगा तो आप खर्चे कैसे मिलेंगे, करजे ही लेने पड़ेंगे ना, वो ये पाकिस्तान का हाल है तारीखी करजा चड़ा है पाकिस्तान में, नवे अरब डॉलर एक्स्टरनल डेट है उसकी किस्ते देने के लिए सारी चीज़े महंगी कर देते हैं पाकिस्तान को जो उन्होंने मगरूज किया है, उसके सबसे बड़ी वज़ा इनकी चोरी है अच्छा चले, ब्रेक लेते हैं नाजरी ने रुकिये देखते हैं कि जो एलेक्शन है दो हजार तेरा का, दो हजार अठारा का जो एलेक्शन है उसके लिए तहरीक इनसाफ, एड्मिनिस्ट्रेटिव अतमार से कितनी एक उसके लिए तयार है यह बात करते हैं, ब्रेक के बाते हैं राधिर वेलकम बैक, छे साथ मिनिट हैं, इमरान खान साथ के साथ हूं है तीन चार बड़े एहम सवाल हैं, खान साथ आने वाले एलेक्शन आप कहां से लड़ेंगे? अभी तो हमारा पारलिमेंटरी बोर्ड बैठे का मार्च में और तब फैसला करूंगा अच्छा, अब अगर पंजाब के अंदर एक सो अक्तालीस हलके हों ऑन फुर्टी वन कॉन्सिड वान tu han 후 और हर में तक्रीकवन दो सो हल हो अँ उस यादमी औरग हो, उसके लिए तो आपको दो साथ खाए हाजर, कुम साथ हाजर, छपन हाजर, शाजजाब में जखाएए जो नजर रखे, खबर रखे, शोर मचाए, मीडिया को बताए, स्ट्रॉक्शर इन प्लेस होगा तो आप रिगिंग रोक सकते हैं जो आपके पस नहीं था दो हजार तेरा में, ये कर लिया धांचा आपने तियार? नहीं, ये जो हम मेंबर्शिप केमपेंड कर रहे हैं, इसके अदर मकसद ही ये है कि हमाएं वरकर्स मिलें, हमें पॉलिंग एजेंट्स मिलें, अभी तो टाइम है ना हमारे पास, ये अगले दो मेरे वो करेंगे, देखें, दुनिया बदल गई है, अब सारा डेटा तो आपक मिला, जिस तरह मिलेगा, तो आपके पास टाइम है ट्रेन करने के लिए लोगों को, असल में आदा अलेक्शन होता है आखरी दिन, और इन्शालला जो हमनार जो पांच साल का तजर्वा है, आखरी दिन की त्यारी कर रहे हैं, आपने पता नहीं सुना कि नहीं सुना, लेकि अब नहीं चलेगा, और एक मसलसल चेहमगोईयां चल रही हैं, कि उनकी पार्टी के लोग ये कह रहे हैं, कि अब जब हम आएंगे, तो हम अदलिया जो है, हम ऐसे, हम तो लौ बनाएंगे, शायद सैनेट के अलेक्शन के बाद ही बना दें, ताकि जजज साहिबान की उमर क हम करेंगे, और जतने जजज हमारे खलाफ हैं, सब को तो हम करेंगे, रिटायर, और उसके बाद जो फौज की ट्रांसफर और पोस्टिंग और प्रमोशन है, ब्रिगेडियर से उपर, वो एक बोर्ड करेगा, जो प्राइम मिनिस्टर की कंट्रोल में होगा, उनका असल में मकस्द ये है कि वो अदलिया के अंदर सारे जस्टिस की उम ले आएंगे, और वो जो पाकिस्तानी फोज है, उसको पंजाब पुलीस बना देंगे, देखे ना, वो अगर ये इंट्रिफेर करेंगे, पोस्टिंग और ये की प्रमोशन के अंदर, तो पंजाब पुलीस का त इंट्रिफेरंस नहीं है, पुलीस प्रफेशनल हो गई है, पुफॉर्म कर रही है, तो अगर आप पाकिस्तानी फोज को भी अगर अधारे को के अंदर आप इंट्रिफेरंस शुरू कर देंगे, अब पुलिटिकल भरतियां शुरू कर देंगे तो वो भी तबाह हो नहीं तो आप लोग उनको प्रफेरंस करते रहेंगे या आप लोग उसके मकाबले में कोई स्ट्रेंड लेंगे, यां तो हर इंशाला इलेक्शन जीतेंगे, अच्छा, आप प्रेशान है कि वैसी एक बड़ी इंट्रिस्टिंग स्ट्रेट्मेंट आपके बरे में दी है, गुललाईなया ने, ने उनने काई कि इमराँ क्न तो झजबाती आदमी है, अलेकिश छेष जवाधी खतरनाक आदमी है, यह अपने पाउँ पे को लड़ी मारता है, लेकिन आवाज़ कि यह खतरनाक आदमी है, यह फौज और अदलिया के खिलाफ साज्श कर रहा है, उस पे की मदद की अदलिया को ये है कि ये जस्टिस की उम नहीं बने कि जो टेलेफून करो तो जो फैसला कर वा लो इनका इसका देखें नवाश श्रीफ जो फिफ्टी तेमेंडमन में अमीर मुमिनीन बनना चाता था ये पहले दिन से कानून से उपने अपको उपर समझता था ये मुगले आजब बनना चाता था इसको डिमॉक्रिसी की समझ ही नहीं है इसने जो पाकिस्तान को नुकसान पुचा है मैं मुईदा जी कहना चाता हूं और्डियंस के सामने भी इसने जो अदारे तबाह कियें लेकिन जब आप अदारों को कंट्रोल कर लेते हैं मुझे ये बताएं बीस सार इनकी बारी हो ये पंजाब में पंजाब पुलीस पहले से हर बारी तबाह कर देते हैं एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में वो मुलवस है लोगों को confidence नहीं है एक सो 37 कतल तो करवा दिये पुलीस के जरी सिर्फ कसूर डिस्ट्रिक्ट में तीन साल में जो ये शबाज श्रीफ जब ये प्राइब जी तो आबेद बॉक्सर को क्यों नहीं ला पाया हमारा तो काम नहीं है नहीं लेकिन 97-98 में इन्होंने 780 कतल करवाए पंजाब में आबिद बॉक्सर की तरह वो कहते है चीफ पनसर खुद मुझे औरर करता था आप मैं मुझे ये बताएं जब पुलीस को तबाह करने वाले आप पंजाब में पुलीस की करॉप्शन ये जिम्मेदार है वो लोहर हाए कोट ने का ये करना क्या चाहते हैं सारे एदारों के उपर अपने टोड़ी बठा देते हैं वो उते हैं सारे जिस तरह उन्होंने पी टीवी पर क्या किया वो अतालुह कास्वी को बठा दी 27 कोर्ड उपया दिया तीन सालों में उसने पी टीवी जो सबसे बड़ा है वो लॉस में है तो हर जगा अब कोई अदारा देख लें ये अदारा तबाह करते हैं पहले अपना आदमी बठाते हैं सारे गलत काम करवाते हैं उनसे सारा पाकिस्तान की तबाही है तो हमने केपी में क्या किया साड़े पांच पसंड ग्रोथ रेट हुई है डॉक्टर फीज पाशा ने का है कैसे किया है वहाँ अदारे मश्बूत किया सबसे पहले पुलीस मश्बूत की जब पुलीस मश्बूत की लाइन ओर बेतर हुआ करप्शन काम होई वहाँ इंवेस्मेंट आनी शुरू होगे ग्रोथ रेट उपर टूरिजम उपर चली गए लेकि क्या केपी को शोकेस कर पाए है आप लोग आपको लगता है कि पंजाब में केपी को शोकेस कर पाए है नैशनल लेवल पे अब कौन पैसा खर्च करें जतना चालीस अरब रुपया ये दोनों सेंटर ये दोनों भाई खर्च कर चुके हैं अब कौन इनका मकाबला करेगा लेकिन आज केपी के अंदर कोई सर्वे करवा ले क्या लोग-मतमेईन हैं तालीम से, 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 हस्पितालों से, पुलीस से लोग नहीं भी है वो कहते हैं कि उतना कुछ नहीं किया क्या किया? या से भी हैं लोग कहते हैं पेशावर में खास तो खेर वो तो हूंगे ना कोई ना कोई उप्वाद करेगा लेकिन आप मुझे ये बता दें कि पिछले दोर और अब मैं असल मैं तो कंपेर करना ना मैं आपको यॉरप से तो नहीं कंपेर कर सकता पुलीस को कर लें जो भी जो भी करप्शन कर लें पटवारियों का सिस्टेम कर लें क्या पहले से बेतर हुआ या नहीं अचा अब सुना है कि रहाम खान आखरी कोश्चन है कि वो कताब एक उनसे लिखवाई जा रही है वो लिख रही है बरतानिया से पबलिश होगी एलेक्शन से पहले आएगी मुझे देखें मुझे शरीफों से तवक्य ये है अब मैं सादक औरमीन तो डिकलेर हो गया हूँ अब तो मुझे सुप्रीम कोट ने कह दिया तो अब क्या करेंगे मेरी जाती जिद्धी पे आएंगे ना और ये पहली दफ़ा नहीं है इनकी सारा टैक होता है इमरान खान की जाती जिद्धी पे इसलिए मुझे पूरी अमीद थी कि ये कुछ करेंगे मुझे कोई फिकर इसलिए नहीं है कि इन चीजों से कभी कोई फरक नी पड़ता लोग समझ आते हैं कि कौन कौन एलेक्शनियर के अंदर कताब क्यों आ रही है तो इसलिए मुझे इसकी फिकर नहीं है अर यू कॉन्फिडेंट फर दी एलेक्शन जी मैं बड़ा पूरा कॉन्फिडेंट हूँ हाँ ये जरूर है कि हमें देखें मुसलसल एक स्टरगल चल रही है हमारी गलती हैं लोदरा में सामने आई अब हम ये पूरा करेंगे अब हम ये नीचे जाने लगे हमें लोगों के पास अब जाना है देखें हमारे जो लोग हैं वो अभी तक अवाम के अंदर नहीं निकले अब अगला फेज वो है और इंशाला आप देखेंगे हम जीतेंगे बहुत शुक्रिया अमरान खान साथ नाजियन आपने अमरान खान साथ के साथ हमारी डिसकेशन देखी सवालाद देखें बहस देखी फैसला आपका है आज इतना ही कल पर आप समलकात होती बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया